हेलो यूट्यूब फैमिली, मैं हूं अर्चना और मेरे यूट्यूब चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो कैसे हैं आप सब? I hope सब लोग बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस आज की इस वीडियो में मैं रिव्यू करने जा रही हूं kojic acid and vitamin C cream का। तो गाइस ये जो क्रीम है तो ये डॉक्टर भी सबसे ज़्यादा यही क्रीम सजेस्ट करते हैं, मतलब बहुत ज़्यादा सजेस्ट की जाने वाली क्रीम है ये। तो गाइस जैसे आपको बहुत ज़्यादा आपकी स्किन डल हो गई है, टैनिंग बहुत ज़्यादा हो गई है, आपको सनबर्न हो गया, सन के कारण आपकी स्किन बिल्कुल डैमेज हो गई है, पिगमेंटेशंस हो गए हैं, आपकी स्किन पे स्पॉट्स वगैरह हो गए हैं और आपकी स्किन बहुत ज़्यादा खराब हो गई। तो गाइस ये क्रीम सारी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करती है, स्किन को लाइटनिंग करती है ये क्रीम। और गाइस इसमें kojic acid and vitamin C ingredients use किया गया है, जो कि काफ़ी अच्छा इंग्रेडिएंट्स माना जाता है और हमारे स्किन के लिए काफ़ी अच्छा होता है। और Kojic acid जैसे हमारे मेलाज्मा पे वर्क करता है, पिगमेंटेशंस हो गए, ब्लेमिशेस हो गए हैं, डार्क स्पॉट्स हो गए हैं, तो उनको लाइटनिंग करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। विटामिन सी भी डार्क स्पॉट्स एजिंग पे वर्क करती है। और गाइस जैसे बहुत ज़्यादा स्पॉट्स हो गए हैं तो उन पर भी बहुत अच्छे वर्क करती है और ग्लोइंग स्किन बनाने में भी बहुत ज़्यादा हेल्प करती है। तो गाइस ये जो दोनों ही इंग्रेडिएंट्स हमारे स्किन पे काफ़ी अच्छे वर्क करते हैं। तो गाइस आज की इस वीडियो में मैं इस क्रीम की ए टू जेड इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। डिटेल्स में आपको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, वर्क करता है या नहीं करता है, कहीं आपके पैसे तो वेस्ट नहीं हो जाएंगे, सारा कुछ इस वीडियो में क्लियर करने वाली हूँ। उससे पहले गाइस अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं या मुझे पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। और गाइस किसी भी प्रोडक्ट को खरीदने से पहले उसकी पूरी इन्फॉर्मेशन आपको ले लेना है, जान लेना है उसके बारे में, उसके बाद ही आपको कोई प्रोडक्ट परचेस करना है। ऐसे ही वीडियो या ऐड देखकर कोई भी प्रोडक्ट परचेस ना करें। इस क्रीम में किसी भी टाइप का हार्मफुल केमिकल यूज नहीं किया गया है। और गाइस ये जो क्रीम है तो ये ऑल स्किन टाइप से सारे स्किन टाइप्स वाले इसको यूज कर सकते हैं। जो ऑयली स्किन होती है, नॉर्मल होती है, ड्राई होती है, कॉम्बिनेशन होती है, बट सेंसिटिव स्किन वाले हल्का सा पेस्टस आप ज़रूर कर लेना। और गाइस इसके हम इंग्रेडिएंट्स की बात करें तो इसमें Kojic acid और विटामिन सी है और भी काफ़ी सारे इंग्रेडिएंट्स इसमें यूज़ किए गए हैं। और गाइस ये आपको ऑनलाइन मिल जाएगा बहुत आसानी से। और गाइस अब हम इसके बेनिफिट्स की बात करें तो ये आपकी स्किन को लाइटनिंग बनाने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। और जैसे आपको बहुत ज़्यादा टैनिंग हो गई है, आपको डार्क स्पॉट्स हो गए हैं, पिंपल्स हो गए हैं, पिगमेंटेशंस हो गए, ब्लैमिशेस हो गई, मिलास्मा हो गया है, जो भी प्रॉब्लम्स है तो उनको भी ये ठीक करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। और जैसे आपको सन से सन से के कारण हमारी स्किन डैमेज हो जाती है तो उसको भी रिपेयर करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करती है। स्किन को ब्राइटनिंग बनाता है, वाइटनिंग बनाता है और स्किन को सॉफ्ट बनाता है, स्किन टोन को बैलेंस करता है, स्किन को क्लियर एंड ब्राइटनिंग करता है, लाइटनिंग करता है और स्किन को हाइड्रेट करता है।
और गाइस रेडिएंट एंड फैबुलस बनाता है स्किन को, lowers melanin secretion and skin को बहुत ज़्यादा ग्लोइंग बनाता है, स्किन को काफ़ी अच्छा बना देता है। गाइस सन डैमेज के कारण भी आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई तो उसको बहुत अच्छा बना देगा। तो गाइस अब इस क्रीम को आपको कैसे यूज़ करना है, यूज़ करने से पहले हल्का सा आप पैच टेस्ट आप ज़रूर कर लें, उसके बाद ही आप कोई क्रीम यूज़ करें। अगर जैसे आपको इरिटेशन होता है, रेडनेस होता है, कोई भी टाइप की प्रॉब्लम्स होती है तो आप फिर उसको यूज़ ना करें। पहले आपको फेस को अच्छे से वॉश कर लेना है और उसके बाद आपको इस क्रीम को नाइट में अप्लाई करना है और उसके बाद अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए फिर आपको छोड़ देना है। और गाइस इसको रिजल्ट्स आपको 15 से 20 दिन में मिलना स्टार्ट हो जाएंगे। अगर आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है स्किन में तो वो थोड़ा सा टाइम ले सकते हैं। जैसे आपको बहुत ज़्यादा टैनिंग हो गई, बहुत ज़्यादा ब्लेमिशेस हैं, पिगमेंटेशन है, डार्क स्पॉट्स बहुत ज़्यादा हैं, तो ये थोड़ा सा टाइम ले सकती है, मतलब वन मंथ भी ठीक होने में लग सकता है। अगर आपको नॉर्मली कम डार्क स्पॉट्स है, कम टैनिंग है, तो ये पंद्रह दिन के अंदर ही आपकी ये सारी प्रॉब्लम्स को ख़त्म कर देगी। बाकी गाइस क्रीम बहुत अच्छा है, आप लोग भी इसको यूज़ कर सकते हैं। और गाइस मैं आपको एक बात बता दूं कि आपकी ये वाली प्रॉब्लम्स मतलब ठीक हो जाती है तो आप इसको ज़्यादा लॉन्ग टाइम तक बिल्कुल यूज़ ना करें। बस आपको टैनिंग रिमूव हो जाती है, स्किन में जो भी प्रॉब्लम वो ख़त्म हो जाती है, तब तक ही आप इसको यूज़ करें दो या तीन मंथ, उसके बाद आप ज़्यादा दिन यूज़ ना करें इस क्रीम को। तो गाइस बस क्रीम बहुत अच्छी है, हमारी ये सारी प्रॉब्लम्स को सॉल्व भी करती है। तो गाइस आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर मेरी वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें यार। आपकी एक सब्सक्राइब से मैं बहुत ज़्यादा मोटिवेट होती हूँ। बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि जो भी मेरी आने वाली वीडियो रहे वो आपको सबसे पहले मिल सके। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।